वेल्कम तो मैं चैनल फ्रेंड्स मैं सभान ठाकूर जो आप लोग आज एससे एंटियस का भी पी आई हिस्टिरिका कोर्षिन बताने वाला जो कि इस वार 2021 में होने वाले एक्जामें एक्जाम के विए बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो चलते हैं फ्रेंड्स बिना टाइम वेस्ट किये हम आज की वीडियो की तरफ जो कि हम आप लोगों के लिए लेकर आएं जो कि बहुत ही चादर इंपॉर्टेंट कोश्चन है एससे एंटियस के लिए तो चलिए हम अपने फर्स्ट कोश्चन के और तरफ चलते हैं हमारा फ प्रैट दीपिये भारत का जच्छी नोख कौन सा स्टेट है कौन सा तो केप केमोरीन है जो कि कन्या कुमारी तामिलाडू में स्थित है केप केमोरीन जो कन्या कुमारी तामिलाडू में स्थित है भारत का सरवाधिक पूर्वी भाग भारत का सरवाधिक पूर्वी भाग कौन सा है बतलत जो कि भारत के पूर्व भाग में सबसे ज़्यादा इस दिखा है वो है अरुनाचल परदेश कौन सा है वो है अरुनाचल परदेश का पूराना नाम क्या है नीफा रुनाचल परदेधार्थ का सरवादी पूरवी भाग कौन सा है रुनाचल परदेजिसका पूरवी पुराना नाम है नेफा एक समुदरी मील बरवर चलते हैं एक समुदरी मील बरवर कितना होता है एक समुदरी मील बरवर 1.852 किलो मीटर होता है एक समुदरी मिलवरा कितना होता है फ्रेंट्स 1.852 किलो मीटर तो चलते हैं हमारे फोर्थ कोस्टिन की ओर छेतरफल की ड्रिष्टी से विस्वे में भारत का स्थान कौन सा है छेतरफल की ड्रिष्टी से विस्वे में भारत का स्थान कौन सा है तो विस्व में भारतकस्थान साथ वा है तो पहला किसका है रस्या और जनसंख्या की डिस्चे से भारतकस्थान विस्व में कौन सा है फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में लिखिएगा चलिए हम अगले कोस्टिन की तरफ चलते है सबसे बड़ी जंजाती कौन सी है भारत में सबसे बड़ी जंजाती कौन सी है? गोंड क्या है? गोंड जो की कहाँ पायाता है? एमपी में यानि मद्ध पर्देश भारत का कुल छेतरफल कितना है? भारत का कुल छेतरफल 32,87,263 किलोमीटर है कितना है? 32,87,263 किलो मीटर तो चलते हैं फ्रेंड्स हाँ हमारे साथवे कोस्टन की ओ बोर्लोग पुरुस्कार के सुरुआत कब हुआ कौन सा बोर्लोग पुरुस्कार के सुरुआत कब हुआ